हांजे स्टूडेंट्स वेलकम करदें तो होड़ा तूर स्टडी क्लास यूटूब चैनल दी विच्छ इस वीडियो दी विच्छ स्टूडेंट्स अपां बीए स्मेस्टर फर्स्ट बीए स्मेस्टर फर्स्ट स्टूडेंट्स दे लई जड़े की हैं इंग्लीश कंपकल्सरी इंग्लीश कंपकल्षडीर प्रोज सेकेड़के यां जिस दा जिनने भी एस प्रोज दे वीदधी structure questions बहँ लं चे उना सब्सक्राइब करने जरूरती नहीं कि क्योंकि जड़े पॉइंट्स एक्स्प्राइशन देविचे यूज होंदे ठीक है तुसी वीडियो जरूर वाच करो पॉइंट्स दिये ते इस तो लावा जड़े की हैंगा प्रोज प्रोज अपा तिन अल्रेडी अप्लोड कर चुक् आपण इस देविच करांगे तो अपने प्रोज है इसे सारे कोशिण अंद एक को अंसर करांगे के ते एक कोश्चन दूरिवर्डिंग और बहुत ही इजी वर्ड निंग है ते विद हैडिंग जरू यह लाज होंदे है नौ क्योंकि हैडिंग जरूरू बहुत जल्दी या 127 एनले प्रिंसीपल आफ गुड राइ्टिंग कुश्व मैं है निного Kin tying ow डिकस डीचे अफ इसे विंडिपल इसे ब्रिंसीपल डिसकस किते हैं यहाल्सोन डिसकस अफ ऒर आउंडरीटिंग कर्या है जड़ी की राइटिंग एक कल थे वहीं है ओकी में थे वारी अपनों डिस्कस किता है इस देविज, प्रिंसीपल उफ गुड राइटिंग सब तो पहला हेड़िंग कड़ ना दुस्यी सम बेसिक प्रिंसीपल आफ गुड राइटिंग द्यली प्रिंसीपल ने हां जी फर्स्ट है दा फर्स्ट प्रिंसिपल अफ गूड राइटिंग इस डैट वोई शुड वोई शुड राइट एंड थिंक एथे एंड दिखना में तुर गागया एंड थिंक क्लियरली एंड लॉजिकली कहना भी सब तो पहना की प्रिंसिपल गूड राइटिंग दा कि सानु जीडे की लिखना थे सोचना जीडे की क्लियरली चाहिदा थे लॉजिकली चाहिदा तरक सांगत चाहिदा वोई शुड ट्रेन अवर माइंड टू फोकस ओन पटिकुलर प्रॉब्लम्स कैना सानु अपने माइंड नू ट्रेन करना चाहिदा की वोई कीते फोकस करे जडे पटिकुलर प्रॉब्लम्स थे ठीक है वोई शुड टील दा प्रॉब्लम्स पॉइंट वाइपॉइंट ते सानु जडे प्रॉब्लम है उन्हों पाँ पॉइंट वाइपॉइंट से सोचना वोई मस्ट इनक्रीज अवर वकैबलरी एंड इंपुरूब्ल अवर पावर अफ एक्स्प्रेशन्स ते सानु जडे कि अपनी वकैबलरी इंक्रीज करनी चाहिदे आपनी जड seguridad वली अँनू पदा होना चाहिदा ते सान्नु जडे कि आपनी किसे दे अगे express करन वाली जड़ी पावर है उन्हों improve करना चाहिए ठीक है उन्हों सदारना चाहिए वोई शुड राइट इन simple and informal style ते सान्नू की में लिखना चाहिए सिंपल ते informal style देना लिखना चाहिए वोई शुड read the newspaper carefully ते सान्नू newspaper देड़ की carefully read करना चाहिए क्योंकि newspaper देड़ी के अपनी vocabulary बहुत increase हों दिया we should keep our eyes and ears open when we read कैना जदो अपना कुछ read कर रहे हुए ता पानू अपने eyes देड़ी के ears ने ओपन रखने चाहिए देन we should read newspapers as well as magazines and other books सान्नू कैना newspaper रखने चाहिए नालदी नाल magazines दे कोई जड़ी होर बुक्स ने रिलेटेड ठीक होर रखने चाहिए जने आपनी vocabulary increase होँए रेगुलर एंड फ्रिकेंट दी थान दी जड़ी जड़ी के रिपीटड लिख साथ है रिपीटड वार जेज सिमिलर है प्रैक्टिस इजन सैसरी तूड़ी तू राइट वैल एक चंगे लिखन देले जड़ी अपने अबिल्टी बनावनी है अबिल्टी पैदा करनी है अगला हेडिंग कीपिंग और नोट बुक सब्सक्राइब तूसे स्टूडेंट सारे पॉइंट्स लर्न करने ने पॉइंट्स पहला लर्न करने ने फिर बिच वाल जड़ी की मिटीरियल फिर इजी याद होंदा कोश्चन एमीजड़े की प्लिटिकल साइंस हो गया जड़ सब्सक्राइब कीपिंग और नोट बुक नोट बुक जड़ी की नाल रखना वोई शुड़ आल्वेज हैव नोट बुक विद दस के ना साध्य कोल हमेश्या सानों नोट बुक अपने कोल रखनी चाहिए दिया सम्ताम्स वोई नोटिस न्यू तिंग्स वैन वोई आर और किते वाउक कर रहे हुने किते बाहर जा रहे हुने तहाँ पनु कई वर नमेने में चीज अपने नोट इस दे भी चाहन दिया हम अपकुछ चीज देख दें था अपने कोल जदो नोट बुक होगे अपनू जद लिख ला है क्योंकि नहीं आपा पुल जाने हुने ठीक हाँ New ideas come to us when we are reading a magazine magazine read कर रहे हुए newspaper read कर देया जा कोई book read कर देया ता ओधो अपने call जड़े कि नभीणमे ideas अपनु आइड़े हुए newspaper रीड कर रहे हुए तो जे अपने call जदी होसे time जड़े की नोटबुक होगी तो यह उत्ते नाल दीनाड़ा पाल लिख सकागी वो शुड राइड डाउन इन ओवर नोटबुक ते जानू कहना जड़े नमेननों में आड़ीज होंदे यहने मैगजीन नू रीड करते होई नीजपेपर नू रीड करते होई बुक नू रीड को सिच्वेशन देविच वैसे तुसी कुछ रीड करते होई तो आंनो नाल दीनाल की सीच्वेशन देविच में होऊर कोश्चन जी आदा आजाने हैना मतलगी अलगलाग आईडेज ताहनू आनल लाग जाने विचिमें तुसी स्पोसी इंगलीश दा जा रोतानों लगगा की होन पंजाबी दा की में जार करना ओ तो आडे माइन देविच अलगलाग हर एक सिच्वेशन देविच अपने अलगलाग आईडेज आउं देनी तो जदो तो आडेकोल नोटबुक नाल हुगी इस मतलगी इस प्रोस देविचे दसे वे गुड राइटर देडेकी गुड राइटिंग करन देली ता हनू की करना चाहिए वि नाल दी नाला जेडे की चंगी लिखत देली ता हनू नाल दी नाल अपने कोल नोटबुक रखनी चाहिए वि जद नमे आईडेज आउन तुसी जदे उसनू लिख सको ठीक है एस कैनदा पावे है वेन वोई गोट देली राइडाउन काना जदो था हनू आईडेस मेल ला ता उसे समय ता हनू जल्दी उनू लिखलाना चाहिए दा तो इट इस आलवेज यूसफुल टू कीप नोटबुक हैंडी जिस करके कैनदा है हमेशा यूसफुल रहेंदा कि तह डेकोल आगर हाथ दी वीच नोटब पिस रेगुलर करने चाहिए दिया नथिंग ग्रेट एंड गुड अचीवड विदाउट हाडवर्क काना कोई भी चीज महान जा कोई चंगी डिडी की चीज है ठीक है ओ कदे वी हाडवर्क तो भीना नहीं मिल दी इक चंगी ते ग्रेट अचीव जिटा ओ कदे भी प्रैक बुलिडू रेगुलर अंडर पित आड प्रैक्टिस तासानु हर रोज तेर फीट जडी प्रैक्टिस करने चाहिए दिया वोई शुड पर्द अबिल्टी तो थिंग क्लीरली अद लॉजिकली तैसानु केडी अबिल्टी अपनानी चाहिए थिया तासानु जड़ी की सोच आप जदो बार बार कुछ लिखत करांगे जब आप एक्जांपल अने विदा हनु सॉंग लिखन दी जड़ी कि शोंगा तुसी लिखना चाओ न जड़ी दो तिन वार जदो लिखोंगे तो आटे माइड जा डेली कुछ लिखन दी प्रैक्टेस करोंगे तो आटे नाल दी न इंडर डेल्प होंदा जाओगा तो तुसी एक एन वदिया फिर उन्नु सॉंग लिख पाऊंगे जा तुसी कोई पोईम है तुसी मतले कि होन थोड़ा थोड़ा आइडिया है कुछ लिखन दा हना फिर तुसी जदो नू एन डेली डेली प्रैक्टिस बना लोंगे कि बैठ नो गुड़ तु वेट फोर एन इंस्पिरेशन कैना यहें चंगा नहीं है कि तुसी किसे डीक करों में था हनु कोई प्रैणना दवे प्रैणना दी डीक नी करने चाहे दी बलकि तुसी प्रैक्टिस करोंगे डेली तात हटी जड़ी कि लिखता जो भी तुसी कोई सौंग लिखन दी हैबिट बनाई है जा कोई पोईम लिखन दी हैबिट बनाई है जो डेली तुसी ओधे वारे कुछ किसे टोपिक वारे वारे वर्डस सोचोंगे तो अपने आपा जड़ी कि तुसी एक चंगे राइटर ती एक चंगे जड़ी की गीतकारा जड़ी की लिखन वाल कैना writing नड़ी 90% की देड़ पेंड कार दिया hard work ते and 1% inspiration ते 1% inspiration देड़ पेंड कार दिया so we must have a bit of practicing जिस करके साननू habit का दी होनी चाहिए प्रेक्टिस दी देता हनू डेल्ली जड़ी की साननू practice the habit होनी चाहिए अगे हैंगा paragraphing और presentation presentation is very important in good writing इक चंगी राइटिंग देविचे चंगी लेखत देविचे presentation जड़ी की बहुत ही महत्त पुर्ण होन दिया ठीक है important होन दिया our opening paragraph should arrest the reader's intention काना सड़ी जड़ी की पहली paragraph जड़े की पहली ओपनिंग पैराग्राफ दी किमेदी होनी चाहिए तांकी हो जड़े की रीडर आउनू पड़नन वाले इनू जड़े की त्या आनू अपने वाल खीच सके ठीक है अड्रेस्ट धी थांचे तुसी अंटेंशन एजी थांचे अट्रेक्ट भी लिखसा दियो अट्रेक्ट ठीक है ओबर ओपनिंग पैराग्राफ शुड अट्रेक्ट रीडर्स अटेंशन बीधा डी जड़े की जड़े फस्ट पैराग्राफ हो जो उन्हों पढ़ना वारे सोच रहे है ओ है जा अट्रेक्टिव होना चाहिए था कि उन्हों दो सारा इंटेंशन इस ट अटे रीडर्स पढ़ना वाला है उन्हों एक लियर होना चाहिए था फर्स्ट टॉपिक तोई हो तुसी ओदेनाल की डील करन जा रहे हैं तुसी तुसी टॉपिक कर जड़े की रीड कर वार हैं जिमें सपोस्ट तुसी जड़े की विसाखीदा मेला लिखना ओदे वीचे म आप पला अगे है धा मेंट बोडी धा मेंट बोड़ी ऑफ ओवर राइटिंग शुद डील विद द आईडियाज इन्टोड्यूज इन्ट फर्स्ट पेराग्राफ के ना जिड़े मेंबोडी थिया राइटिंग दी ओदे विच ही जड़े की ज़डे मेन इंटोदियूस पेराग्राफ ज़डे इंटोदियूस उन्दोनु फस्ट पेराग्राफ देविच उन्टोदियूस होने चाहिदेने अप्पा कैसा देवी जेडी साड़ी तुसी लिख रहे हो कुछ भी ओधे पहले पाग देविछी तो आड़े जेडे विचारने उना दी पूरे जेडे क्योंनू व्यक्या होनी चाहिए थिया मतलगे फर्स्ट पैरे दी विच जेडे दत्ता भावंदा साड़ाक पैरा जा वाकतो जेडेकी साणनू लेकुनिंग साफ सूत्रा ते संतोक जणक जेडेकी सिट्टा यूदा प्राप्त होना चाहिए साधी राइटिंग होनी चाहिए दिया पाव के एक चंगी लेखत होनी चाहिए दिया साधी इट शुड लीव दा रीडर विद दा क्लियर ओफ वट वोई हैव वीन सेइंग तेहे देड़े की पड़न वाला पाठ का उन्हों क्लियर हो जावे कि असी जिस दिसी चार्चा लेक कर दें आपके उन्हों टॉपिक हैं क्लियर समझा लग चलिए ठीक है जो दुसी स्टोरी लिखिया जो पोईम लिखिया जा को नौवल वगरा निखिया अग्या है अग्या है अवाइड लास्ट पैरा अवाइड प्राइवेट और पर्सनल प्राब्लम्स अवाइड करने च प्राइवेट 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 प्रा की अगे फेस कर सागदेने ओव प्रॉब्लम्स जदो जड़े की पाठ का नाल रीडर्स देनाल डिस्कस किते जान ता ओवो जड़े की उस चीजनू इंट्रेस्ट लंदेने ठीक है पड़ने वाले सो वोई ओल्वेस रिमेंबर जिस करके सानू हमेशा रिमेंबर रहना चाहिएदा फोर्गेट अवाउट यूर्स अल्फ तिंक अल्ली आफ दा रीडर्वी जोदो तुसी कुछ भी लिखरे हो और कोई भी टॉपिक लिखरे हो ठीक है किसे भी टॉपिक नू लेगर चाहिए त कि अपने आप दा इंटरेस्ट पुलन है तुसी एे सोचनै कि जो इसनु पढ़ू गा ओन्नु इस दे वीचे विचे उ इंटरेस्ट आओना चाहिए ठीक बी ओन्नु चीज सांधांनी चाहिए जो तुसी लिखरे हो ठीक है अपने अपननु पुलन लेणा सिर्फ किदे वा उस्ट यह देखना कि बी एहें जेड़ेकी उन्णू देखना चौन्देने जयदा एंड़ेकी हैपी देखना चौन्देने मतलगा कि रिडर नू तोछ के अपना सारा कनक्लीजन तुछी कटना रिडर पाव कि जो इस नू पढ़ नाई हाँ जी ये सिता इस चेप्टर दे जेड़े मर्जी कोशन आवे only one answer ठीक है ठैक्स